Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको बताऊंगी chicken curry की recipe. चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ मैंने 500 ग्राम चिकन लिया है, इसे पानी से अच्छे से धो लिया है। तीन मीडियम साइज़ की प्याज लिए हैं, इन्हें बारीक काट लिया है। एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। दो बड़े चम्मच खसखस और गरी बुरादे का पेस्ट बना के लिया है। दोनों को बराबर क्वांटिटी में लेकर पेस्ट बनाया है। कुछ खड़े मसाले लिए हैं, शाहजीरा है, छोटी इलायची है, बड़ी इलायची है, दालचीनी है, फूल है, चार से पाँच लौंग है, चार से पाँच काली मिर्च है। ये खड़े मसाले लिए हैं। कढ़ाई में सबसे पहले दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म हो जाने पर खड़े मसाले डाल देंगे। इनको हम दो सेकंड के लिए सौटे करेंगे। प्याज डाल देंगे। प्याज को हल्का गुलाबी होने तक हमें फ्राई करना है। ये देखिए प्याज हल्की गुलाबी हो चुकी है। प्याज को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। चलिए अब चिकन डाल देते हैं हम इसमें। दो सेकंड के लिए हम इसे भूनेंगे ताकि चिकन का सारा पानी जल जाए। अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे अब हम इसमें। दो सेकंड के लिए और भूनेंगे ताकि अदरक लहसुन की पेस्ट की स्मेल ना आए इसमें। एक चौथाई चम्मच इसमें हल्दी डालेंगे, एक चम्मच नमक डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। चलाएंगे, हल्का सा पानी डाल लेंगे ताकि हमारे मसाले अच्छे से भुन जाए और लगे ना नीचे। दस मिनट के लिए हमें मसाले को लो फ्लेम पर भूनना है, बीच बीच में चलाते रहना है। ये देखिए हमारा मसाला भुन चुका है, तेल भी नज़र आने लगा है बगल से। अब इसमें हम गरी और खसखस का पेस्ट डाल देंगे, चलाएंगे, पाँच मिनट के लिए और भूनेंगे। ये देखिए हमारा मसाला भुनने लगा है, मसाला भून चुका है। अब इसमें हम ग्रेवी कर देंगे। ग्रेवी को आप अपनी पसंद के अनुसार रख सकते हैं। एक खोल आने का इसमें वेट करेंगे।
ये देखिए इसमें उबाल आ चुका है। चलिए आज की रेसिपी हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की हमारी chicken curry की रेसिपी? अगर आपको आज की हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएँ ताकि हमारे रोज़ की आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you. Thank you for watching my channel.